Hi everyone, welcome to Study with Gyan Prakash. दोस्तों, एक बहुत ही शॉकिंग न्यूज़ है, ख़ास तौर से जो परिषदीय विद्यालयों में काम कर रहे शिक्षक और कर्मचारी हैं उनके लिए। आपने अब तक ये जाना होगा और आप जानते भी होंगे कि education leave यानी कि शैक्षिक अवकाश अभी तक परिषदीय विद्यालयों में काम कर रहे शिक्षकों और कर्मचारियों को मिला करती थी। इसमें दो साल तक की तैयारी के लिए आपके पास पूरा समय मिलता था। दो साल तक आप अवैतनिक अवकाश ले सकते थे, यानी कि इस दौरान आपको वेतन नहीं मिलेगा, लेकिन आप रिसर्च कर सकते हैं, यानी कि पीएचडी कर सकते थे, या फिर अगर आप चाहें तो कोई कोर्स कर सकते हैं, और या फिर बहुत सारे लोग अपनी नौकरी को और बेहतर करने के लिए जैसे कि पीसीएस, आरओ, एआरओ या फिर किसी परीक्षा की तैयारी में लग जाते थे और दो साल में वो फ़िलहाल कुछ हासिल भी कर लेते थे। तो ये व्यवस्था अभी तक लागू थी पिछले सत्र तक, लेकिन वर्तमान में जो सत्र है यानी कि शैक्षिक सत्र 2024-25 में शासन से बेसिक शिक्षकों के लिए जो आदेश जारी हुआ है, तो इस आदेश में ये कहा गया है कि जिला बेसिक शिक्षा विभाग के शिक्षकों के लिए अब तक अनुमन्य रहा अध्ययन अवकाश शासन ने चालू शैक्षिक सत्र में बंद कर दिया है। आदेश के मुताबिक बेसिक के शिक्षकों को अब education leave नहीं मिलेगी। अब तक इसी लीव की बदौलत तमाम शिक्षक अपने मौजूदा दायित्व के निर्वहन से अधिकतम दो साल का अवैतनिक अवकाश लेकर अपनी प्रगति के लिए बड़ी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करते थे, या फिर रिसर्च करते थे, पीएचडी करते थे, या फिर अपने क्वालिफिकेशन को बढ़ाने के लिए अध्ययन भी करते थे। लेकिन अब फिलहाल यहाँ महानिदेशक स्कूल शिक्षा उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश शासन कंचन वर्मा द्वारा 30 सितंबर 2024 को जो आदेश जारी हुआ है, इस आदेश में ये बिल्कुल स्पष्ट है कि राजकीय कार्मिकों को अध्ययन अवकाश दिए जाते हैं, परिषदीय विद्यालय में कार्यरत कार्मिकों को अध्ययन अवकाश अनुमन्य नहीं है। ठीक है, तो हालांकि शासन के इस आदेश के बाद योग्य शिक्षकों में काफ़ी निराशा है, यानी कि अब जो education leave मिलती थी दो साल तक की, इसमें जो अभ्यर्थी या जो एस्पिरेंट चाहते थे वो परिषदीय विद्यालयों में शिक्षक या फिर कर्मचारी के तौर पर जिनकी नियुक्ति होती थी, अगर वो चाहें तो अवैतनिक दो साल तक का अवकाश ले लेते थे। अब ये व्यवस्था चालू सत्र से बंद कर दी गई है, यानी कि आपको बस दो में से एक विकल्प चुनना पड़ेगा, या तो आप अपनी तैयारी कर लें और अपनी नौकरी से इस्तीफ़ा दे दें, अदरवाइज आप अपनी नौकरी कर लें और जो आप रिसर्च के बारे में, तैयारी के बारे में सोच रहे हैं उसको आप भूल जाएं। हाँ, साथ-साथ आप करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, इसमें तो कोई आपको रोक नहीं सकता कि आप अपने दायित्वों का निर्वहन भी करें और जब आप घर जाएं तो उसके बाद तैयारी कर लें। यानी कि यहाँ पर फिलहाल जो education leave थी उसको बंद किया गया है। education leave आपको नहीं मिलेगी, लेकिन अगर आपके पास एलिजिबिलिटी है, परीक्षा में आप बैठना चाहते हैं तो बैठिए, बस आपको छुट्टी नहीं मिलेगी। तैयारी के लिए आपको जो अध्ययन अवकाश पहले मिलता था वो अध्ययन अवकाश अब अनुमन्य नहीं होगा। बाकी बहुत सारे प्रतियोगी ऐसे भी होंगे जो फिलहाल तो अपनी ड्यूटी भी कर रहे हैं और जब वो घर जाते हैं या जब भी उनको अवकाश मिलता है अपनी तैयारी में लग जाते हैं। और बहुत सारे लोगों ने, आपने देखा होगा विगत कई वर्षों में बहुत सारे लोगों ने नौकरी में रहते हुए भी बड़ी-बड़ी परीक्षाओं को क्रैक किया है और अपनी उन्नति का मार्ग जो है उसको प्रशस्त किया है। सब कुछ डिपेंड करता है इस बात पर कि आप अपनी ज़िंदगी से चाहते क्या हैं और उसके लिए कितना आप त्याग कर सकते हैं। देखो फ्रेंड्स, मैंने कहीं पढ़ा था कि ज़िंदगी के लिए सेक्रीफाइस आप तय कर लीजिए, अदरवाइज ज़िंदगी तो आपसे सेक्रीफाइस करवा ही लेगी। मतलब हर हालत में आपको तकलीफ़ झेलनी है, या तो तकलीफ़ों का चुनाव अपने समझ से, अपनी बुद्धि से आप स्वयं कर लें, अदरवाइज ज़िंदगी में तकलीफ़ें तो आपको मिलेंगी ही जैसे आपके कर्म होंगे। फिलहाल इसका प्रभाव जो है बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी जो कि जैसे कि यहाँ पर एक एग्जांपल ये दिया गया है कि अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त शोधार्थी अक्षय नहीं कर पाएंगे पीएचडी, क्योंकि पीएचडी में क्या होता है ना कि पीएचडी तो अब रेगुलर हो गई है और प्राइवेट पीएचडी तो होती नहीं है। तो अब अगर इनको रेगुलर पीएचडी करनी है तो फिर इनके पास एक ही ऑप्शन है कि अपनी नौकरी छोड़ें और अपनी पीएचडी पूरी करें। अब इनको जो education leave मिलती थी पहले वो मिलेगी नहीं, तो बस यही बात है। और पार्ट टाइम में आप किसी एग्ज़ाम के लिए तैयारी कर सकते हैं, उसमें तो आपको कोई रोक नहीं होगी, और लेकिन फ़िलहाल आप जॉब करते समय education leave नहीं ले सकते हैं, ये बात यहाँ पर है। और यहाँ पर देखिए लिखा गया कि विशाल कैसे करेंगे बीसीएस मेंस की तैयारी। तो देखो अब विशाल शर्मा बेसिक शिक्षा विभाग में विकासखंड हसनगंज के कंपोजिट विद्यालय कुरौली सहायक अध्यापक हैं। इन्होंने आधुनिक इतिहास विषय में स्नातकोत्तर परीक्षा उत्तीर्ण कर पीसीएस परीक्षा में 2013, 14 और 15 में प्री की परीक्षा उत्तीर्ण की थी। मेंस की तैयारी कर इनकी जारी है। तो फिलहाल देखो यहाँ पर अभी अपनी तैयारी जो है वो जब इनको छुट्टी मिले, विद्यालय के काम के बाद जब छुट्टी मिले तो उसमें आप तैयारी करिए। अब education leave नाम की जो चीज़ थी वो बंद कर दी गई है। फिलहाल ये चीज़ यहाँ पर जो लागू हुई है इससे बहुत सारे जो तैयारी करने वाले जो लोग थे उन पर कुछ न कुछ प्रभाव तो पड़ेगा ही। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much.